तो आज हम लोग Indian Bike Driving 3D में बनने जारे हैं Superman और Superman बनने के बाद हम लोग पूरे Indian Bike Driving 3D के शहर में उड़ने जारे हैं तो जब से मैं सुबर उठा हुना, आसमान में पता नि क्या आवाज़े आ रहे हैं देखते हैं अच्छा इदर जेट उड़ रहे हैं यहां पर पूरे आसमान में यार मतलब जेट्स हेलीकॉप्टर क्या क्या उड़ लेकिन आज ऐसा क्या स्पेशल है कितने सारे हवाई जहां पर उड़ रहे हैं यह देखो गाई स्नाइपर से देखे हम लूग दूर दूर तक ही है जय एक्स टेनर येलो वाली लेकिन यार मेरे को भी कभी कबार मन करता है उड़ने का काश मेरे पास भी सूपर मैं जैसी कोई पावर होती तो मैं भी उड़ पाता लेकिन अभी चलकर टीवी देख सकते हम यार यह बात तो सच हो गई है निउस में आ रहा है कि हम लोग एक दिन के लिए Superman बन सकते हैं बस हम लोग को हमारे फोन में Superman सर्च करना है ट्राइ करके देख लेते हैं पैसे तो लग नहीं रहे हैं तो हम लोग जाते हमारे फोन में और लिखता हूँ मैं इसमें Superman दबाते हैं इसको और आगई details भाई हम लोग को कुछ टेस्ट कंपलीट करने पड़ेंगे Superman बनने के लिए क्योंकि सिफ एक ही बन सकता है इसलिए टेस्ट हो रहे होंगे और हम लोग को सबसे पहले सूपरमैन का केप उठाना है जिससे हम लोग उड़ पाएंगे और यह रखा है construction site के उपर तो देर किस बात की जल्ली से उठाते हैं अपनी वाइक को और चलते हैं construction site की तरफ construction site में वैसे ना वो crane के उपर रखा है और crane का जो worker है जो की crane चलाता है ना वह अगर वहां पे होगा या फिर नहीं भी हुआ तो उसने अंदर जाने का रास्ता ब्लॉक कर दिया होगा तो अगर ऐसा हुआ होगा तो फिर मुझे कोई और रास्ता निकालना पड़ेगा उपर चड़ने के लिए अभी चलके देखते कि हम लोग crane में घुस पा रहे हैं कि नी वैसे crane में यार काम अभी अभी चल रहा था क्योंकि यह जो हुक है यह साड़ी लटक रहा है तो मतलब यह लोग अभी काम करके गए हैं देखते ही क्या हम लोग भाई अंदर जा पाते हैं कि नी क्योंकि मैं अंदर चला गया गेट खुला होगा तो फिर मैं सीडी से चड़के ऊपर पहुच जाऊंगा यहां पर तो चड़ पा रहा हूं लेकिन यह रस्ता यार ब्लॉक कर दिया है ठीक है तो हम लोग को कुछ और रस्ता निकालना पड़ेगा लेकिन यह भी शायद यही लोग बताएंगे क्या करना है तो ह अपने घर के बातरूम से चड़ सकता हूं किसी और के घर के बातरूम में जाता तो बैए वो चिला था मेरे पर यहां से हम लोग को इसी पड़ेगा और डाट भी घानी नहीं पड़ेगी बातरूम ही एक अकेला रस्ता है क्योंकि ऊपर चड़ने का यहां पर एक सीक्रेट रस्ता रहता है जहां से हम लोग अपनी छट पे चड़ सकते हैं यसलिए बनाए कि अगर किसी को कभी छट पे जाना है तो फिर कैसे जाएगा भाई तो आपको बातरूम से ही जाना पड़ेगा बस वो रस्ता मिल जा मुझे यह रम मिल गया और यह हम लोग आ गए उपर जेट इसको मैं पूरे दिन के लिए यूज कर नहीं सकता क्रेन तक तो पहुच गया हूं मैं थोड़ा और मुझे हाइट पर उड़ाना पड़ेगा इसको तभी उपर जा पाएंगे हम लोग इदर यह आ गया अब इस पे लैंड करना है बस मुझे अच्छे से नीचे नहीं गिरन पहले मैं हर चीज कर लेता हूं नीचे चलते हैं अभी तो पहले जट पैक से क्या होगे इसको चर्ल क्यों नहीं रहा ही अच्छा मैं गलत बटन दबा रहा था अब सबसे पहले हम लोग चलते अपनी बाईक के पास इससे पहले इसका तेल खतम हो जाए पौज़ा पॉज़ और फिर पांच लोग को मार के दिखाना है। यार बहुत ज्यादा दिन हो गए है एक्सरसाइस करते हुए। लगता है आज फुल वर्काउट मोड में आना पड़ेगा। तो फिर आप देखो गाइस मैं कैसी एक्सरसाइस करता हूँ। तो ट्रेनिंग मैंने अच्छे से कर लिये भाई बाड़ी पूरी खदरनाग हो चुकी है। अब जाता हूँ ढूमता हूँ उन पांच लोगों को जो मेरे से लड़ने वाले थे कहा हूँ बेर सामने आओ तुम लोग को कहां ढूनना पड़ेगा लेकिन उन लोग को यार मैं ये सोच रहा हूँ अरे आगे मेरे पीछे ही देखा इतनी देर से भाई ये तो पांच लोग हैं लेकिन इन में से भाई एक लड़का चाल लड़ क्या ठीके ड्राय करके देखता है ये लो ये लो लाद घुसे भाई दोनों को मारा तीरों को मारा एक और गई वसे एक और बचिए ये भी गई ये देखो पांच की पांच लाशे बिछा दिये मैंने फोटो चाहिए तो बाद में भेद दूंगा लेकिन ये हमारा प्रूफ बॉड़ी बनाने का हम नेक्स देखते हैं क्या करना है तो अगला है अगला हम लोग को ये पोशन चाहिए स्पीड पोशन है क्योंकि सुपर मैन की स्पीड अगर हमेंच चाहिए को बहां से नहीं मिले देखते हैं लेकिन अभी उपर जाके क्या वहां से रस्ता है कि नहीं है लेकिन यहां पर मैंने थोड़ी सी भाई थोड़ी सी मतलब इत्तु सी यार तेस कर दी भाई जिसके कारण में नीचे गिर चुका हूँ अब मुझे हलकी सी और स्पीड कम करके अगली बार ट्राय करना पड़ेगा इस बार स्पीड थोड़ी सी कम रखेंगे हलकी सी ठीके यह आ गए लेकिन हम मैं सोच रहो हूँ भाई पीछे नहीं जाओंगा यहीं से एक्सलेटर दबा के सीधा अगली विल्डिंग पर जम मारें नहीं रहा है तो यह बॉटल भाई काफी जाधा बड़ी है लगता है पूरी की पूरी गटक नहीं पड़ेगी तब ही आएगी सूपरमैन स्पीड तो पोशन भी मिल चुका है अगला देखते हैं क्या चीजे रह चुकी है ओके तो यह एक मास्क सूपरमैन का हम उठाना आटेगी लेकिन जो फोटो थी ना वह फोटो थोड़ी अलग थी मतलब रेल्वे पट्री की तो थी लेकिन अधर रेल्वे पट्री जो है वो रोड से मिल रही थी अब मुझे वह जाकर ढ़े चुझा रही यह रोड दिख गई तो यह पड़ा है वह सूपर मैन का मास्क और हम लोग को भाई बाल भी फ्री में मिल रहे हैं इसके साथ यार अभी भी कुछ बचा है क्या सब तो हो ही गया है अच्छा एक फाइनल टेस्ट बचा है हम लोग का यार यह विजन वाला तो हम लोग को अपनी स्नाइपर से तीन लोगों को ओडाना है वो भी इस हाइट से तो उपर तो मैं आच चुका हूँ इस हाइट के जहां की फोटो थी लेकिन भाई मुझे चश्मा नहीं लगा है बट मुझे यहां से कोई दिखाई क्यों नहीं दे रहा है लोग तो दिखने ची लेकिन सड़क पर एक बंदा दिखाई नहीं दे रहा और गाड़ी भी सिर्फ ए यह नजर मानी जाती है मेरी कभी कवार लेकिन पता नहीं क्यों यह गोल ही नहीं लग रही है रुक जाओ एक सेकेंट यह गया एक हेडशॉट मा रहा था इसको तो परफेक्ट दूसरा क्या हो गया यह यह अरे भाई यार यह स्यादा मिस हो रही है नहीं नहीं गाइस यह मे तीनों को अब चलते हैं नीचे यह अपनी बाइक पढ़िए इदर अरे नहीं भाई मेरी बाइक अरे बाइक छड़ो मैं गया इदर ओहो बचा लिया बचा लिया वह पोशन गाम आ गया कि मुझे कुछ हुआ ने अभी लेकिन एक दिक्कत आ चुकिए पुलिस मेरे पीछे लूए जल्दी चलो जल्दी चलो जल्दी चलो जल जल्दी चलो यार घर बस मेरा थोड़ी दूरी पर इससे पहले यह मुझे पकड़ ले मुझे यहां से भाग ना पड़ेगा यार क्या ही action चल रहा है मेरे बगल में से लोग गाड़िया निकाल रहे हैं भाई लेकिन अभी तक मेरे को ठोक नहीं पाएं बहुत ही तगड़ा भाग रहा हूँ मैं बसे लोग उत्तर नहीं जा रहे उत्तर गए नई गोली मानने चलू कर दिया है जल्दी चलो जल्दी चलो इससे पहले मुझे गोली लग जा यार दो चार अरे कूद गया उपर बच गया और अंदर चलो अरे गोली पड़ी गई एक चलो कोई बाद नी घर के अंदर तो आ चुका हूँ मैं सेफ नहीं लेकिन मैं अब मैं कहा जाओ मुझे ये समझ नहीं आ रहा यार धक गया भाई म और नहीं दोड़ सकता मैं अब अरे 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 भाई साब मुझे असमान में कौन कीच रहा है असमान में कहां जा रहा हूँ मैं ये बात भाई सूपरमैन बनके वापिस आ रहा हूँ मैं और आखिरकार मैं सूपरमैन बन चुका हूँ भाई क्या बोड़ी बन चुकी मे हाइट भी ना बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है और साथ में मास्क में तो सही में मैं बिल्कुल ही अलग आदमी लग रहा हूं चलो बाहर चलके देखते हैं कौन यहां बाहर बदमोसी कर रहा है भाई अभी एक-एक को मारेंगे अरे यार कोई ही नी सडक पे कहां चले गए सब लोग देखो मैं सूपर मैन बन चुका हूं अब मुझे आ रही है गुस्सा अब कोई मिला नी ना अब मैं उड़ने जा रहा हूं अरे भाई क्या मजा आ रहा है यार उड़ने में पूरा शहर उड़ने में बिलकुल यासानी से यार चिडिया वाली फीलिंग आ रही है देखो बिल्डिंग से भी उचा उड़ो पा रहा हूं यार मैं मतलब मैं कुछ भी कर सकता हूं अभी कुछ भी मतलब लिटरली गौड मुझाद हूं चलो आप लोगों को भी दिखाता हूं कैसी फिलिंग आ रही वूड़ने में आर मतलब देखो कितना ज़्यादा मजा रही है देखो learned के just Beach to blowing कूछ भी कर सकते हैं कहीं से भी जा सकते हूं कितना भी छोट रस्ता हूं अराम से मुड़ सकता हूं और thrill दिखाता हूँ यह देखो यहां से उपर यहां से नीचे यहां से left ओ भाई मज़ा गया मज़ा गया और थोड़ा सा रिसकी दिखाता हूँ यह देखो नीचे से जाते हैं building के और यहां से उपर भाई मज़ा ही आ रहा है यह देखो यह एरपोर्ट है यहां पे प्लेन का सूट तो चला ही गया पता नहीं क्या हुआ जैसी मैं ठुका यहां पर आके सारी पावर्स चली गई लग रहा है यार कोई बात नहीं अगर आपको वीडियो अच्छी लगी का इस तो वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट में जरूर बताना कि वाई नेक्स आपको कौन सा सूपर हीरो देखना है और ये वीडियो का इस एंटरटेन्मेंट के लिए आप लोगों की इसलिए ये रियल नहीं है और अगर आपको मेरी पिछली वीडियो देखनी है जहां पर मैं हल्क बना था तो आपकी स्क्रीन के उपर आ रही होगी देख लो दबाके